हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक चौहत्तर की, जो कि 24 जनवरी के लिए जारी किया गया है। कक्षा 10 का विज्ञान विषय कार्यपत्रक है। बच्चे अपना नाम लिखें और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखें। बच्चों हमारा पाठ चला अनुवांशिकता एवं जैव विकास, और आज हम इसमें पढ़ेंगे मनुष्य में लिंग निर्धारण के बारे में। तो चलिए बच्चों देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज के कार्यपत्रक में आपके लिए क्या खास और आज का कार्यपत्रक आपको क्या बताना चाहता है। तो बच्चों अगर हम बात करें गणसूत्रों की, तो गणसूत्रों में दो तरह के गणसूत्र हमें देखने को मिलते हैं, जो कि मनुष्य में होते हैं तेईस के नंबर में, यानी कि टोटल होते हैं छियालीस, यानी तेईस जोड़े छियालीस अलग अलग। अब इसमें दो तरह के गणसूत्र होते हैं बच्चों, बाईस होते हैं आपके ऑटोसोम या कार्यसूत्र, और एक जोड़ी होता है आपका जो लिंग निर्धारण के लिए काम करता है। अगर नर की बात करें तो उसमें होता है एक्स वाई, और मादा की बात करें तो उसमें होता है एक्स एक्स बच्चों। अब इन्हीं गणसूत्रों से क्या होता है, ये निर्धारण होता है कि मानव में जो बच्चा बन रहा है वो नर होगा कि मादा होगा। होता क्या है इसमें जरा देख लेते हैं कि मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में तेईस जोड़े गणसूत्र यानी कि कुल छियालीस होते हैं। इन तेईस जोड़ियों में से बाईस जोड़े ऑटोसोम या कार्यसूत्र कहलाते हैं और एक जोड़ी लिंग गणसूत्र का होता है जो व्यक्ति के लिंग का निर्धारण करता है। पुरुषों में लिंग गणसूत्र की जोड़ी की छो, को छोड़कर मानव गणसूत्र में सभी जोड़ी पूर्ण होती है। इन लिंग गणसूत्रों में के लिए महिला समयुग्मजी होती है क्योंकि उनमें दोनों के दोनों समान होती है, अर्थात एक्स एक्स होती है। दूसरी ओर पुरुष विषम युग्मजी होती है क्योंकि उसके पास एक्स के साथ एक छोटा वाई गणसूत्र होता है, यानी कि एक्स वाई होता है। इससे पता चलता है कि केवल मादा केवल एक ही प्रकार के युग्म का उत्पादन करती है जो कि है एक्स, जबकि नर दो प्रकार के युग्म का उत्पादन करता है जो कि है एक्स और वाई, जैसा कि यहाँ पे दर्शाया हुआ है बच्चों आपको। अब युग्मनज के निर्माण के दौरान एक बच्चे को हमेशा माँ से एक्स गणसूत्र प्राप्त होता है, लेकिन बच्चे का लिंग पिता के मिले गणसूत्र से निर्धारित निर्धारित होता है। जिस बच्चे को अपने पिता से एक्स गणसूत्र प्राप्त होता है तो वह पुत्री होगी, और अगर वाई प्राप्त होगा तो वह पुत्र होगा। इस प्रकार एक बच्चे का लिंग केवल पिता के योगदान द्वारा निर्धारित किया जा सकता है, यानी ये शुक्राणु पिता के शुक्राणु पर निर्भर करता है, ना कि माँ के द्वारा अंड पर। यही नहीं, नर अथवा मादा हो, बच्चे होने की संभावना 50-50 प्रतिशत होती है। अब एक छोटा सा आपको चार्ट दिख रहा होगा बच्चों, ये क्या दिखाता है बच्चों, ये पिता और माता के लिंग निर्धारण के तरीकों को दिखाता है, यानी कि चौवालीस तो हो गए, इक्कीस जोड़ों, जो जोड़ों की बात होगी युग्म के। अब कैसे कैसे जोड़े हुए, एक एक्स वाला हो गया, एक वाई वाला हो गया माता पिता में, और माता में केवल एक्स वाला हो गया।
अब पीढ़ी जो होगी उसमें पचास प्रतिशत पुत्री के चांसेस होंगे, पचास प्रतिशत पुत्र के चांस होंगे बच्चों। कुछ रोचक तथ्य भी हैं इससे जुड़े हुए। अब क्या रोचक तथ्य है वो बच्चों? ये कुछ सरीसृप जिससे तापमान पर निषेचित अंडे रखे जाते हैं वे निर्धारित करते हैं कि अंड में विकसित होने वाला जानवर नर होगा कि मादा होगा। कुछ जानवर जैसे घेंघा लिंग बदल सकते हैं, ये दर्शाता है कि लिंग हमेशा अनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता है। फिर है पक्षियों में मादा विषमयुग्मजी होते हैं, अर्थात जेड डब्ल्यू गणसूत्र होते हैं, जबकि नर जेड जेड होते हैं। यानी कि पक्षियों में क्या होता है, उल्टा होता है, वहाँ पे मादा में दो गणसूत्र होते हैं अलग अलग उसके, और जो नर होता है उसमें एक ही होता है। फिर है कुछ कीटों में नर में जोड़ों के बजाय एक लिंग सूत्र, लिंग गणसूत्र होता है बच्चों। अच्छा, ये तो बात हुई बच्चों आपके कार्यपत्रक की। अब जरा प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर एक है, हमारे समाज में एक महिला को लड़की के जन्म देने के लिए उत्तरदायी ठहराया जाता है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं होंगे, क्यों और क्यों नहीं? तो बच्चों इसकी अगर बात करें तो हमारे जो गणसूत्र है, जो अगर देखते हैं हम चार्ट जो निर्धारण का होता है वो ये है, और वो ये दर्शाता है कि पिता के पास ही दो अलग अलग तरह के गणसूत्र है, यानी कि एक्स और वाई पिता के पास है केवल, माता के पास एक्स और एक्स है। अगर वह एक्स देता है तो पुत्री का जन्म होता है, और अगर वाई देता है तो पुत्र का जन्म होता है। तो इसलिए ये पूरा पूरा जो निर्धारण होता है वो पिता के शुक्राणु या गणसूत्र पर निर्धारित होता है, ना कि महिला के आधार पर या माता के आधार पर। तो इसलिए ये कहना सामाजिक तौर पे कि इसके लिए महिला दोषी है, ये गलत है। ठीक है बच्चों, ये आपका आंसर वन है। प्रश्न नंबर दो है, हम मनुष्य में नर और मादा संतानों की संभाव्यता का निर्धारण कैसे करते हैं, क्रॉस के मदद से दिखाएं। तो बच्चों ये आप उसमें लिख सकते हैं पूरा पूरा, ये आपका आंसर टू है बच्चों। चलिए अगला देखते हैं बच्चों। प्रश्न नंबर तीन है, एमिनोसाइटिस जन्म से पहले बच्चे के लिंग का निर्धारण करने की एक तकनीक है, तकनीक हमारे देश में प्रतिबंधित है, ऐसा क्यों? तो बच्चों एमिनोसाइटिस एक जन्म से पहले लिंग निर्धारण की तकनीक है। उसमें होता क्या है कि जो बच्चे का लिंग है उसके निर्धारण के लिए जो गणसूत्र वाले क्रोमोसोम है, यानी कि लिंग निर्धारण वाले क्रोमोसोम है, एक्स एक्स है या एक्स वाई है, उसका निर्धारण किया जाता है। हमारे यहाँ पे ये इसलिए प्रतिबंधित है तकनीक क्योंकि इसके गलत इस्तेमाल किए जाते हैं। लोग जो है क्या करते हैं, घर में ही अगर लड़की है वो तो उसे अबॉर्ट कर देते हैं, मारने की कोशिश करते हैं, इस वजह से हमारे यहाँ बैन है बच्चों ये। फिर प्रश्न नंबर चार, लिंग हमेशा अनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता, ये कथन से आप सहमत है कि नहीं, उदाहरण देकर औचित्य के साथ बताइए। तो अगर बात करें इसकी, तो ये आपके कार्यपत्र में जो दिया हुआ है, कुछ जानवर जैसे घोंघा लिंग बदल सकते हैं, दर्शाता है कि लिंग हमेशा अनुवांशिक रूप से निर्धारित नहीं होता है। तो इस कथन से हम सहमत हैं बच्चों, ठीक है, ये आपका आंसर है इसका। फिर चित्र को पूरा करें बच्चों, तो इसमें क्या दिखाया हुआ है क्रॉस में, पहला है एक्स एक्स और एक्स वाई का क्रॉस कर रहे हैं हम, तो पहली जो जगह है उसमें होगा आपका एक्स एक्स, ये दोनों एक्स एक्स लिखे जाएंगे। और दूसरा जो क्रॉस बच रहा है इसमें यहाँ पे लिखा जाएगा एक्स और वाई, क्योंकि ये एक्स हो गया या वाई हो गया है, तो ये हो गया वाई बच्चों। तो बच्चों ये हो गया आपका कार्यपत्र कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.